साथियों नमस्कार, मैं Satyendra कुमार यादव, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के विवादित मामले को लेके माननीय इलाहाबाद हाई कोर्ट में चल रहे केस पर जो एक याचियों की लिस्ट हमने बनाई थी, जो प्रगति अग्रवाल एंड संतावन अदर्स, उस केस को हमने फाइल करवाया था, जो कल 28 तारीख को रजिस्टर्ड होकर उस पर रजिस्ट्रेशन नंबर मिला और उसका रेट नंबर है जो छाछठ जीरो पाँच आब्लिक दो हज़ार बाईस। तो आप सभी को पता होगा कि केस के केस पे सुनवाई तो पहले भी हो चुकी है हमारे केस पे, और जो सेकंड फाइल हमने करवाया है वो सेकंड फाइल है प्रगति अग्रवाल एंड संतावन अदर्स पे, जिस पे हमारे वकील साहब अनुराग अग्रहरी जी की ही टीम है और माननीय अनुराग अग्रहरी जी लगातार सारे प्रश्नों को लेके रेड तैयारी अच्छे से कर रहे हैं ताकि जितने भी अभ्यर्थी जितने भी अभ्यर्थी कोर्ट से जुड़े हुए हैं उनको तीन से चार नंबर संभवतः कोर्ट से मिल सके। जैसा कि साथियों आप जानते हैं कि आयोग अपनी मनमानी करने से कभी पीछे नहीं हटता और मैं अक्सर ही आयोग पे जाता रहता हूँ, उसका एक वीडियो भी मेरे पास है, मैं अपलोड करूँगा, वहाँ की कंडीशंस और चीज़ें बताऊँगा। लेकिन आयोग अपनी मनमानी से कभी पीछे नहीं हटता, हम हर बार गलतियाँ करता है और ऐसे कंडीशंस में आ, हमें जो उम्मीद है वो उम्मीद कोर्ट से है और कोर्ट से यह उम्मीद की जा सकती है कि तीन से चार नंबर संभवतः पूर्ण रूप से बढ़ेंगे। और जो प्रगति अग्रवाल के नाम से हमने केस फाइल करवाया है, जिस पे कल हमें रिट संख्या मिल चुकी है, साथियों जल्द, मतलब मैं तत्काल भाव से इस पे सुनवाई करने की कोशिश करवा रहा हूँ ताकि जितनी जल्दी से जल्दी हो सके हमें डेट मिल जाए और उस डेट पर हमारी सुनवाई हो जाए, क्योंकि पिछली बेंच जो थी वो माननीय सिद्धार्थ साहब जी की थी जिस पर हमारी सुनवाई हुई और संभवतः सुनने में आ रहा है कि पाँच मई के बाद ये बेंच चेंज होने वाली है। तो साथियों देखिए, सबसे बड़ी चीज़ होती है लिबरल कोर्ट का होना, और सिद्धार्थ साहब का जो कोर्ट था वो लिबरल कोर्ट है और उसमें छात्रों के हित में हमेशा विचार रखे जाते हैं और समझे जाते हैं। तो एक उम्मीद जगी हुई है कि सिद्धार्थ साहब की कोर्ट लगी है तो उसमें हम लोग अपनी जल्द से जल्द सुनवाई करें जिससे कि हमें केस में लाभ मिल सके। और उम्मीद हम करते हैं कि UPTET 2021 के विवादित मामले पे हमें बहुत जल्दी तीन से चार नंबर इशू हो जाएँगे। और साथियों देखिए, मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा कि लगातार जो लड़के संपर्क कर रहे हैं, मतलब फ़ोन मैसेज तो लगातार कर रहे हैं, लेकिन जुड़ बड़ा धीरे रहे हैं। कहने का मतलब कि समय तो काफ़ी है, लेकिन समय के साथ ज़रूरी है कि जब हम कोई केस फाइल करवाते हैं तो उस फाइल में यह सोचना महत्वपूर्ण हो जाता है कि अगर कोई केस हम फाइल करवाते हैं तो जैसे ग्रुपिंग में अगर हम केस फाइल करते हैं तो हमारे पास खर्च मैनेज हो जाता है, ठीक है। जैसे कि फाइलिंग खर्च जो आता है या फिर वकील के लिए जो हर बार हर फाइलिंग पे खर्च फीस देनी पड़ती है, वो हमें एक बार देनी पड़ेगी। अगर मैं दो चार लोगों को या बीस पच्चीस लोगों को एक एक बार अलग अलग करवाता रहूँ तो ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि इतना पैसा ना आ पाएगा और ना हम लोग लड़ पाएंगे, ऐसे हम लोग कमज़ोर हो जाएंगे। तो देखिए, जो नेक्स्ट फाइलिंग है वो फाइनली मैं करवा रहा हूँ उसे सोमवार को, ठीक है। तो आप लोग जितना से ज़्यादा जल्दी से जल्दी आप लोग जुड़ना चाहते हैं जुड़ जाएं। देर विलंब करने का कोई बहुत ख़ास मतलब नहीं रह जाता है। जैसा कि आप सभी को पता है कि जब हमें सोमवार को जितना जल्दी हम लोग जुड़ेंगे, जितनी जल्दी हम फाइल करवाएंगे, सभी केस पे सुनवाई करवानी है, ठीक है। तो सारे मैटर एक साथ इंक्लूड होते हैं। तो देखिए, और आप सभी साथी ध्यान दें कि जो जो भी जजमेंट आने वाला है वो जजमेंट आपका कभी भी जनरल आर्डर नहीं होगा, ये मैं समझ चुका हूँ। और जो भी जजमेंट आर्डर आने वाला है वो जजमेंट आर्डर आपका याची आर्डर ही होगा, जिसमें सिर्फ याचियों को लाभ मिलेगा। काफ़ी लोग लगातार कह रहे हैं कि सर <clears throat> अभी समय है तो रोक के फाइल करें। भाई कब अगर हम इधर रोक के फाइल करते हैं तो काफ़ी टाइम लगता है, जैसे डॉक्यूमेंट्स निकलवाना, आप लोगों की याची लिस्ट तैयार करवानी, फिर फाइल तैयार करवाना, इन सब में बहुत टाइम लगता है। सारे एविडेंस कलेक्ट करके उस उसमें ऐड करवाना, तो कहीं ना कहीं ज़्यादा टाइम लगने की वजह से समस्याएं पैदा हो जाती हैं, ठीक है। तो आप लोग ध्यान दीजिए कि समय बर्बाद करने का कोई मतलब या कोई औचित्य हम लोगों के पास नहीं है। तो जितना जल्दी से जल्दी हम लोग फाइल करवा सकें, जैसे मैं सोमवार को फाइनल सबमिट करवाऊंगा, आज आपका शुक्रवार, कल शनिवार, परसों रविवार, तीन दिन का समय है। जिस भी बंधु को अगर याची बनना हो वो तत्काल भाव से अपने डॉक्यूमेंट्स और याची सहयोग धनराशि वो तत्काल भाव से जमा करे, जमा करके याची लिस्ट में जुड़े, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा विलंब करने का कोई मतलब नहीं रह जाता है। आप लोग सोमवार तक, सोमवार से पहले सब कुछ जमा कर लें। और जो अपने केस पे क्वेश्चन गए हैं उन क्वेश्चनों में हम पूरा उम्मीद रख सकते हैं कि 2017 का आर्डर है, कहीं ना कहीं वो आर्डर हम करवा लेंगे। जैसे कि कई सारे क्वेश्चन, कई सारे केस लगे हुए थे जिस पे आप लोगों ने देखा कि माननीय अनुराग अग्रहरी जी ने लगातार अच्छा रिस्पांस दिया है, कई केस पे उन्होंने नोटिस भी करवा लिया है, मैं शेयर भी करता हूँ। जैसे अभी जूनियर जूनियर वाले रेट में सिर्फ तीन लोग डॉक्यूमेंट्स और पैसा जमा कर चुके हैं और जूनियर वाली फाइल में सबसे ज़रूरी सूचना है, ये आज नहीं, मैं शनिवार को कल लगभग मैं सबमिट करवाऊंगा केस को, ठीक है। तो जिस बंधु को बनना है आज फाइनली शाम तक अपने डॉक्यूमेंट्स भेज दे, नहीं तो हम कल जूनियर की फ़ाइल सबमिट करवा रहे हैं, ठीक है। और जो भी बंधु बनना चाहते हैं वो अपना अपर प्राइमरी का डॉक्यूमेंट्स और याची सहयोग धनराशि जमा करके जुड़ सकता है, क्योंकि ज़्यादा लेट करने से आ, लेट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। और जो रिट रिट पड़ जाती है उसके बाद अन्य छात्र भी आने लगते हैं, जुड़ेंगे। तो इस उम्मीद से आदमी लगा हुआ है कि आ, केस का खर्च भी निकल जाएगा और कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे तीन लोग हैं तो तीन लोगों पे भाई ज़्यादा वार्डन पड़ेगा, तो मैं मैंने ऐसी व्यवस्था की है कि वार्डन न पड़े। वकील साहब को बहुत बताया गया है कि जूनियर की फ़ीस आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी जब अन्य छात्र बाद में आके जुड़ेंगे जुड़ेंगे वो उन्हें फ़ीस दे दी जाएगी। तो ऐसे कंडीशंस में आप लोग भी जुड़ें और अपर प्राइमरी और प्राइमरी दोनों की फाइल मतलब जल्द हम करा देंगे। तो जो भी कैंडिडेट्स हैं तत्काल भाव से जुड़ जाएं और आगे की जो भी सूचना होगी हम आप सबको देते रहेंगे। और देखिए इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सब शेयर करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि जो मेरा चैनल है आपको जो भी न्यूज़ मिलेगा एथेंटिक मिलेगा, कम से कम अन्य लोगों के अपेक्षा जो भी चीज़ें होंगी वो सही मिलेंगी। तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आपको सारी अपडेट लगातार मिलती रहेगी, कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। चलिए साथियों, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।